रोज़ के lunch से अलग कुछ नया स्वादिष्ट और स्पेशल बनाना चाहती हैं तो आज की रेसिपी को ट्राई करें। एकदम पैसा वसूल lunch रेसिपी, बिना स्पेशल इंग्रेडिएंट्स के, बिना मार्केट से कुछ लाए। ये स्वादिष्ट खाना मैंने सिर्फ 40 से 45 मिनट में बना के तैयार किया है। आप इसे त्योहारों पे या फिर मेहमानों के लिए भी बना सकते हैं। मतलब मैं बच्चों से आज पूछ रही थी कि lunch में क्या बनाऊँ, उन्होंने बोला कि कुछ अच्छा सा कुछ स्पेशल से बनाइए मम्मा। तो मैंने आज बनाया है kashmiri dam pulao और साथ में बनाया है मैंने स्वादिष्ट दम आलू, जिसे खा के मज़ा आ जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इस lunch को बनाने के लिए जो पुलाव है उसके लिए चावल भिगो के रेडी करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक बाउल में ढाई कप बासमती चावल लिया है। चावल को हम अच्छे से धो लेंगे और इसमें पानी डाल के कम से कम आधा घंटा के लिए छोड़ देंगे ताकि चावल अच्छे से फूल जाए। और इतने देर में ना हम दम आलू की रेसिपी बना के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ढाई कप चावल लिया है। ग्राम से देखा जाए तो ये 250 ग्राम चावल है। और आप इस रेसिपी से ना कम से कम चार से पाँच लोगों के लिए खाना बना के रेडी कर सकते हैं। तो चावल भिगो के मैंने इसे एक तरफ रख दिया है। यहाँ पे मैंने आलू लिया है, आठ से दस आलू आप मीडियम साइज़ के ले सकते हैं। अगर आप बड़े साइज़ के आलू ले रहे हैं ना फ्रेंड्स तो उसको बीच से काट सकते हैं। आलू का छिलका हटा के अच्छे से हमें इसे धो लेना है और इसे ना पानी में ही रखिएगा, नहीं तो आलू काले पड़ जाते हैं। और आलू में ना चाकू की मदद से या फिर कांटे की मदद से छेद कर लेंगे। इससे क्या होता है, ग्रेवी का फ्लेवर आलू के अंदर अच्छे से आ जाता है और आलू अंदर से फीके फीके नहीं लगते हैं। तो सारे आलू में इस तरीके से छेद करने के बाद अब चलिए गैस पे रखते हैं कढ़ाई और इसमें मैंने डाला है सरसों का तेल। आप इस सब्जी को सरसों के तेल से नहीं बनाना चाहते हैं तो किसी और तेल में भी बना सकते हैं। तेल जब अच्छे से गर्म हो गया है तो मैंने इसमें डाला है 10 से 12 काजू। काजू को हमें थोड़ा सा चलाते हुए भून लेना है। थोड़े देर भूनने के बाद इसे निकाल लेंगे एक बाउल में और इसमें हम डालेंगे दो टीस्पून खसखस, जिसे हम पोस्ता दाना भी कहते हैं। ये आपको आराम से गरम मसालों में मिल जाएगा। और इसमें थोड़ा सा गुनगुना पानी डाल के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। जब ये अच्छे से फूल जाएगा तो इसको पीस के इसका एक पेस्ट रेडी कर लेना है। और जो बचा हुआ तेल था इसमें मैंने आलू डाल दिया है। आलू को हमें यहाँ फ्राई करना है तो आलू के साथ ही मैंने थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर दिया था। इससे ना आलू में अच्छा सा कलर भी आ जाता है, साथ में थोड़े से अंदर से इसमें नमक का हमने डाल दिया है ना तो इसमें थोड़ा सा फ्लेवर भी ऐड हो जाता है। यहाँ पे आलू को हमें मीडियम फ्लेम में फ्राई करना है। मतलब आलू को हमें इस तरीके से फ्राई करना है कि ये फ्राई भी अच्छे से हो जाए और साथ के साथ ये थोड़े से कुक भी हो जाए। तो मीडियम फ्लेम में आप इसे फ्राई करिएगा ना तो ये मतलब साथ के साथ थोड़ा सा पक भी जाते हैं।
तो यहाँ पे आलू जब तक फ्राई हो रहा था ना, इतने देर में मैंने यहाँ पे सब्जियाँ काट के भी रेडी कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने प्याज, थोड़े से बीन्स, गाजर, जो भी आपके पास सब्जी हो ना पुलाव में अगर आप डालना चाहते हैं तो इसको काट के आप रेडी कर सकते हैं। और यहाँ पे जब जैसे ही आलू फ्राई हो जाएगा ना तो इसे हम तेल से छान के अलग कर लेंगे। जो बचा हुआ तेल है ना, इसी में हम हम ग्रेवी बनाएँगे। तो ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पे इस तेल में एक टुकड़ा दालचीनी का, एक बड़ी इलायची, दो लौंग, तीन सूखी लाल मिर्च और एक टीस्पून जीरा डाला है। इसे भूनने के बाद इसमें हम दो प्याज का पेस्ट डालेंगे। दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने पीस के रेडी कर लिया था। अब प्याज को हमें अच्छे से पहले यहाँ पे भून लेना है। प्याज जब अच्छे से भून जाएँगे ना, तब हम इसमें दो चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे। तो यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च तीनों को मैंने एक साथ अच्छे से पीस लिया था। इसे भी प्याज के साथ डाल के थोड़े देर के लिए हमें चलाते हुए भून लेना है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में हम डालेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक चम्मच हम इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और साथ में डाल देंगे दो टीस्पून धनिया पाउडर। हमने यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है, इससे ना सब्जी में काफ़ी अच्छा कलर आता है। वैसे आप चाहे तो जो तीखी वाली लाल मिर्ची होती है ना, उसको भी आप इसमें डाल सकते हैं। मसालों को थोड़ा सा चलाते हुए हमें भूनना है। बहुत ज़्यादा ड्राई लगे ना तो आप इसमें एक दो चम्मच इस समय पानी ऐड कर सकते हैं, मगर मसाले जलने नहीं चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर को पीस लिया था। अभी टमाटर के साथ हम इसमें नमक भी ऐड कर देंगे ताकि टमाटर फटाफट से कुक हो जाए। और अच्छे से इसे चलाते हुए हमें दो से तीन मिनट तक भून लेना है ताकि टमाटर अच्छे से भून जाए। और जो हमने काजू और पोस्ता दाना का जो भिगो के रखा था ना, मैंने उसको भी पीस के रेडी कर लिया है। उस पेस्ट की वजह से सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो जैसे ही टमाटर थोड़ा सा भून गया ना, तो मैंने इसमें ये पेस्ट डाल दिया है और इसे भी अच्छे से हमें मिला लेना है। दो तीन मिनट तक मैंने इसे फिर से भून लिया है। इसमें आप मसालों को जितने अच्छे से भून के यूज़ करेंगे ना, सब्जी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी और देखने में एकदम बढ़िया सी दिखती है। तो जैसे ये थोड़े से भुन गए ना, तो मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच लिया है दही, ताज़ी दही है, अच्छे से मैंने इसे फेंट लिया है। गैस का फ्लेम एकदम लो करके दही को मसालों के साथ हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो लो फ्लेम में बस इसे अच्छे से हम एक दो मिनट तक चलाते रहेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएँगे ना, तो हम इसे ढक के कम से कम तीन से चार मिनट के लिए हमें पकाना है। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई का ढक्कन लगा दिया है और इसे तीन मिनट के लिए मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था लो मीडियम फ्लेम में। आप देख सकते हैं ना कि सब मसाले अच्छे से पक गए हैं और किनारों से इसके तेल अलग होने लगा है। बहुत ही अच्छा सा इसमें कलर भी आ गया है। तो अब हम इस समय इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए आलू और साथ में डाल देंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को आप अच्छे से हाथों से क्रश करके डालिएगा।
एक बार अच्छे से हमें मिला लेना है और यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा आलू डालने के बाद इसे भुनने की ज़रूरत नहीं है, बस एक बार इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो पानी हम हम इसमें दो कप के आसपास मैंने इसमें पानी डाला है क्योंकि अभी हमें आलू को पकाना भी है। स्वाद के हिसाब से हम इसमें नमक ऐड करेंगे और आधा टीस्पून ही मैंने इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड किया है। एक बार फिर इसे हमें अच्छे से मिला लेना है और अब इस सब्जी को हमें ढक के कम से कम सात से आठ मिनट के लिए पका लेना है। तो मैंने इसे दूसरे बर्नर पे शिफ्ट कर दिया है और ये जब तक कुक होता है ना, हम पुलाव के लिए जो सब्जियां हैं उसे फ्राई करके रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए पैन में एक चम्मच हम डाल देंगे घी। आप ये घी के जगह पे बटर भी डाल सकते हैं और एक चम्मच मैंने इसमें तेल डाला है। एक चौथाई कप मैंने इसमें बीन्स को मोटा ही काट के डाला है। एक चौथाई कप मैंने इसमें गाजर डाला है। साथ ही एक चौथाई कप मैंने इसमें स्वीट कॉर्न डाला है। ये जो सब्जियां हैं आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा या फिर बिना सब्जियों के भी आप इस पुलाव को बना सकते हैं। ये ऐसी सब्जियां हैं जिसके जो सबको पसंद आती हैं और अक्सर घर पे होती ही हैं। तो सब्जियां जैसी ही थोड़ी सी भुन जाए ना तो इसमें हम काजू, बादाम और किशमिश भी डालेंगे। इसे भी सब्जियों के साथ हमें भून लेना है। इसे हमें हाई फ्लेम में ही भूनना है, बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं है। तो जैसे ही अच्छे से भून जाएंगे हम गैस बंद कर देंगे और सब्जी को रखे हुए भी सात से आठ मिनट हो गया है। अब इसमें मैंने डाल दिया है हरी मिर्च। हरी मिर्च को बीच से चीरा लगा के मैंने डाला है। साथ में डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अच्छे से मिलाएंगे और इसे ढक के लो फ्लेम में दो मिनट के लिए ऐसे ही हमें छोड़ देना है। तो जैसे ही दो मिनट के बाद आप कढ़ाई का ढक्कन हटाएंगे ना तो आप देखिए सब्जी कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है। मतलब इतनी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रही है कि देख के ही खाने का मन होगा। और अगर आप चाहें तो आलू को ऐसे काट के चेक भी कर सकते हैं। आलू अच्छे से कुक हो गया है। अब हम इस समय गैस बंद कर देंगे और हमारी जो सब्जी है बनके रेडी हो गई है। अब फटाफट से पुलाव बना लेते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे कढ़ाई में एक चम्मच घी और एक चम्मच तेल डाला है। साथ ही डालेंगे एक दालचीनी का टुकड़ा, चार हरी इलायची और चार लौंग। और इसके साथ ही हम इसमें आधा टीस्पून सहजीरा डालेंगे। ये भी आपको गरम मसालों में ही मिल जाएगा। और इसमें हम दो मीडियम साइज के प्याज को स्लाइस में काट के मैंने डाला है। अब प्याज को हमें थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाने तक भून लेना है। यहाँ पे प्याज को ना बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, इसका कलर बहुत ज़्यादा हमें चेंज नहीं करना है। एक दो मिनट में प्याज जैसे ही सॉफ्ट हो गया है ना तो मैंने इस पर एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला है। प्याज के साथ इसे भी चलाते हुए एक मिनट तक भून लेंगे ताकि लहसुन का जो कच्चापन होता है वो ख़त्म हो जाए। अब हम इसमें डाल देंगे चावल। तो भिगोए हुए चावल का ना मैंने पानी अच्छे से छान के इसमें डाला है और चावल को हमें फिर से भूनना है दो से तीन मिनट के लिए। तो चावल काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है ना, मतलब हमने इसको भिगो के रखा था आधा घंटा के लिए। तो एकदम हल्के हाथों से भूनेंगे ताकि चावल टूटे नहीं। और जैसे ही दो तीन मिनट में ये भून जाएंगे ना तब हम इसमें पानी डालेंगे। तो जितना हमने चावल लिया था उसका डबल हमें इसमें पानी डाला है, डालना है। तो मैंने यहाँ पे पाँच कप हमें इसमें पानी डालना है। तो हमने सिर्फ चार कप ही पानी डाला है इसमें।
और जो बचा हुआ एक कप है ना, उसमें हम पानी नहीं बल्कि दूध का इस्तेमाल करेंगे। तो चार कप पानी डाल के मैंने अच्छे से इसे मिला लिया है और एक कप मैंने इसमें दूध डाला है। तो अच्छे से देखिए इसको मैंने मिक्स कर दिया है। अब इसमें हम स्वाद के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे और साथ ही मैंने यहाँ पे तीन से चार हरी मिर्च को बीच से चीरा लगा के डाला है। अब इसे हमें ढक के मीडियम फ्लेम में कम से कम दस मिनट के लिए पका लेना है। मतलब इस तरीके से पकाना है कि ये जो चावल है वो 85 परसेंट तक कुक हो जाए। तो अच्छे से इसे मिला के ढक के हमें इसे मीडियम फ्लेम में 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। और जैसे ही 10 मिनट हो जाएगा ना तो आप इसका ढक्कन हटाएँगे और इसमें हम हल्के हाथों से इसको थोड़ा सा हम चला लेंगे। बिल्कुल हल्के हाथों से हमें इसे चलाना है। और जो सब्जियाँ हमने फ्राई करके रखी थी अब हम इसे भी इसमें ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम मैंने एकदम लो कर दिया है और साथ में हम इसमें थोड़ा सा ना बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर देंगे। और इसमें आप चाहें ना तो पुदीना को भी बारीक काट के डाल सकते हैं। और अच्छे से मिला के अभी हम इसके ऊपर थोड़ा सा ना जो केसर होता है उसका पानी डालेंगे। तो दो से तीन चम्मच मैंने ये डाला है। अगर आपके पास केसर नहीं है ना तो जो फूड कलर होता है ऑरेंज कलर, उसे भी आप पानी में घोल के डाल सकते हैं। इससे पुलाव में काफ़ी अच्छा रंग आ जाता है। और साथ में हम डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब फिर से हम इस इसे ढक देंगे और इसे दम पे 10 मिनट के लिए मैंने पका लिया था और 10 मिनट तक मैंने गैस बंद करके इसे छोड़ दिया था। तो टोटल 20 मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये जो चावल है कितने खिले खिले बने हैं और पुलाव बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो चलिए फटाफट अब हम इसे परोस लेते हैं। तो सब्जी हमारी पहले ही रेडी हो गई थी और ये जो सब्जी है बहुत ही टेस्टी बनती है। मतलब aloo ki sabji भी इतनी स्वादिष्ट हो सकती है, आप सोच भी नहीं सकते हैं। और ये बहुत ही अमेजिंग कॉम्बिनेशन है, आप एक बार घर पे इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, आपके घर में ना ये सबको बहुत ही पसंद आएगा। पुलाव के ऊपर मैंने थोड़ा सा ना जो ड्राई फ्रूट्स हमने भून के रखा था उसमें से बचा के रखा था वो मैंने डाल दिया है। साथ में मैंने थोड़ा सा इसमें सेव और यहाँ पे थोड़ा सा मेरे पास अनार था, इसको भी मैंने इसके ऊपर सजाने के लिए डाला है। इससे बहुत ही अच्छा ये दिखता है, साथ में खाने में ही बहुत ही टेस्टी होता है। आलू तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है, मतलब अगर आप खाएंगे ना तो आप उंगलियां चाटने पे मजबूर हो जाएंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी बना है। ये lunch एकदम पैसा वसूल lunch है। टेस्टी खाने के लिए हर बार आपको रेस्टोरेंट जाके पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं, आप घर पे भी बहुत ही आसानी से सिंपल इंग्रेडिएंट से स्वादिष्ट खाना झटपट से बना के रेडी कर सकते हैं। और रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फैमिली और दोस्तों में इसे शेयर ज़रूर कर लीजिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक और नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।